दिनांक 26 अप्तुबर 2023 को दोपेर को दो बज़े के दर्में बीपीटी रेलवे इंजिन के ड्राइवर दिपक सोना ले इन्होंने पोली सेशन वडाला में एक खबर दी कि बीपीटी गेट नंबर चार और पास के दर्में ट्राक का इंस्पेक्शन करते समय उन्हें एक जली हुई लाश मिली है यह बात खबर मिलते ही हमारे वडाला पुली सेशन के टीम वहां गई तो एक अंदाजन 40 से 50 उमर की महिला की पूरी जली हुई लाश वहां हमें दिखी हमें और वरिष्ट अधिकर्द को वहां बुलाया गया पंचनामा करके वह लाश को ताबे में लिया गया लाश इतनी बुरी त दिखी बड़ा मुश्किल काम था तो उस लाश के फोटोग्राफ और डॉक्टर की मदद से उस लाश के उपर जो फ्ञां के नाप के दागीने और हाथ की जो अंति थी वो निकल लिए उसे साफ पिया गया और जो भी उसका फोटो था और यह दागीना का फोटो के पोस्ट बनाए गए और पूरे एरिया में वडाला चिंदी गली बंगाली कुरा संगम नगर वडाला टीटी आरेके माटूंगा यह नजदी के सभी परिसर में यह पोस्टर चपाए गए पोस्टर बाते गए इन सभी एरिया में हमारे लोग गए वा लोगों की मीटिंग ली गई औ और इसी मेंदी के वज़े से वो लाश हमें लाश का डिटेक्शन दो दिन बाद हमें 28 तरिकों मिल अठाइस तरिकों हमें यह इंफॉमेशन मिली कि दोस्ती एटर्नल इस बिल्लिंग के पर्स फ्लोर में जो एक लेडी रहती है वहाए आवरत काम करने जाती है तो वहाँ इ पर फिटल बेजा गया जो भी वह डेड़ बडी बची थी और उसके जो दागी ने थे और उसके पेर के नाकून से उन्होंने वह डेड़ बडी पहेचान ली इसके बावजूद कंक्रूसीवली यह प्रूव करने के लिए हमने उनके और डेड़ बडी के जो डीने सैंपल इसके पीछे कौन आरूपी है यह डूड़ने के लिए भी हमारी पूशिस चालूई थी पूरी पोर्ड जोन के वडला शीवडी और एलोगेट कि हमने बाहरा टीम बनाई है इसमें पूलिस इंस्पेक्टर इसमें एसीपी वीशे साब सिनर इंस्पेक्टर जादो साब और पूलिस टेशन वडला के डिटेक्शन ऑफिसर खाटमोडे साब रनवरे साब पूलिस टेशन वडला के और ऑफिसर एसाई गारूए मैडम इसके अलोग शीवडी पूलिस टेशन के खुडे साब वडला पूलिस टेशन के जगदाले साब मामुन कर पी आए वड़ाला पुलिस्टेशन के पिर यलोगिट पुलिस्टेशन के शेड़के साब उनकी टीम शीवडिंग पुलिस्टेशन के काड़ेकर साब उनकी टीम आईसे आंदर जन 12 टीम हुने इसमें फॉर्म किये थे इन सभी टीम को अलग-अलग जॉप दिया गय इस आधर पर हमें यह पता चला कि जिंदिगली के वरिसर में 24 टारी को शाम को 6 बजे के दर्मन में दिखी ती तो इंटेंसली उस आंदर जन 11 जोपटपटी को सर्च किया गया वह लोग को की पुस्ताज की गई और गुपने इन्फोर्मेशन से हमें यह पता चला कि यह जो कि जो पैदा चोरी करने के उद्देश से पैलश पर उसके उस Чुन्हे घो आनके अंदर अन्धिरा के बाद वापस वह अलब हुआ गया और जोंब ओर ले गया थाकि आए और शिकिवस्तक्रा दू्स कि आ龍 के इस खुड़ता हें इसलिए हमने फूरी होशी ठीव की थी और जलिदे से पास दिन के के क्लिंके लिए और आरोफी को सजा मिलने के उद्देश सेुगर्णा और झजिशा कर लो मुला है और जो आरूपी है जो आरेश्ट हुआ है उसका नम मुहमत पईस रफिक सयद है जो भी शजीद बहगत सिंग नगर चिंदी के लिए उसी परिश्रका रहने वालत है तो इसमें जिस लेड़ी का को पहेचानना मुश्किल था इस दूरी दर जली हुई थी उस डेड़ कि पहेचान करना और उसके बाद आरूपी को पकड़ना इस चार या पास दिन में जो काम किया है वह हमारे जून के सभी अधिकरिय में कम इन नाम लिया लोग बढ़िया काम किया गया है उनको हम आवश्यक रिवर्ट देने वाले है और इस गुना भी अच्छी तरह से तप उसको पूई काम पर नहीं था वह बेरोजगार था तो इसलिए उसको आर्थिक अच्छन थी और वो महिला का उसके घर के सामने से रोज आना जाना था तो उसके कान पर जेवर दिके दे पहले भी और उस दिन उसने चोरी करने के उद्धिश्य उसको घर पर बुलाए और उ अब बाहू हर गुरवर को आते हैं और लोगों की जो समस्या है उसे बारे में वो अपना काम करते हैं कोई क्रिमिनल आग्राउं रहा है आरूपी का से रहा है आरूपी को इसके पहले कभी आरेस्ट किया नहीं गया है और कोई उसको पर गुना दाखल नहीं है आईसी माहितिया आज हमें आज तक की इन्फॉमेशन की इसाब से रहे हम आगे मुंबई में कई और पुली जाले किसिता सामने आए तो उससे सकसे अकर रही होगी उसके रेकिंडन की उसके घर गुलाए था उसने वह उसके खाला करें गुलाता था तो उसके खाला आओ कापी दिन हो गया है और चाही बिन आओ अईसा पर लुझ कुए अब इसा इसाथ हिसा हम कोई कि प्रुझ करें और बागना मरिमान कमा